और अब बात नवादा में नफरत की आग और उसमें डाले गए सियासी घी की। बिहार के नवादा जिले में दबंगों ने एक दलित बस्ती को घेरा और उसके बाद आग लगा दी थी। मुफस्सिल थाना क्षेत्र के कृष्णा नगर गांव में आगजनी की पूरी घटना सामने आई, जिसमें इस गांव के 80 घर जल गए। 10 से ज्यादा दबंगों ने शाम ढलने के बाद धावा बोला और 50 राउंड फायरिंग की। इसके बाद इन घरों में आग लगा दी गई। नवादा अग्निकांड के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक्शन में नजर आए हैं और बैठक की बाकायदा मुख्यमंत्री ने दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए हैं और सीधे एडीजी लॉ एंड ऑर्डर को घटनास्थल पर भेजा है। पूरा मामला क्या है ये समझिए। दरअसल ये दलित वर्सेस महादलित की लड़ाई है, जहां एक पक्ष हावी था दूसरे पक्ष पर। दलित बस्ती में आगजनी की घटना ने एक बार फिर से जातिगत खाई को उजागर कर दिया है। ये लड़ाई दलित और सवर्ण के बीच नहीं है, बल्कि दलित और महादलित के बीच की है। इसमें मांझी और पासवान जातियां आमने सामने हैं। एफआईआर में 28 लोगों के नाम हैं, जिनमें ज्यादातर पासवान आरोपी हैं। मुख्य आरोपी नंदू पासवान है, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जबकि प्रशासन की टीम घटनास्थल पर खुद कैंप कर रही है ताकि माहौल को शांत किया जा सके। पुलिस ने इस मामले में अब तक 15 आरोपियों को अरेस्ट किया है। मुख्य आरोपी से भी पूछताछ की जा रही है।
एफआईआर हुई है मुफस्सिल थाना अंतर्गत, उसमें अभी तक जो है टोटल 15 लोगों की गिरफ्तारी की गई है। साथ साथ उसमें जो है जो मेन अक्यूज्ड जिसके बारे में नाम आ रहा था नंदू पासवान करके, उसकी भी गिरफ्तारी कर ली गई है। अन्य जो टोटल अभी तक नामजद अभियुक्त हैं 28 इसमें नामजद अभियुक्त हैं और बाकी अन्य अज्ञात हैं। तो बाकियों के लिए भी जो है पुलिस रेड छापेमारी कर रही है, अनुसंधान अभी चल रहा है।
तो नवादा पुलिस का दावा है कि जमीन विवाद में यह पूरा मामला सामने आया है, अग्निकांड हुआ है और जब बात जाति की हो और उस पर राजनीति न हो, ऐसा हो कैसे सकता है। वारदात के बाद विपक्ष में बैठी कांग्रेस और आरजेडी ने एक सुर में इस मुद्दे पर जमकर सियासत की। खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष कांग्रेस के खड़गे ने ट्वीट कर एनडीए पर निशाना साधा। लिखा, बिहार में नवादा में महादलित टोले पर दबंगों का आतंक एनडीए के डबल इंजन सरकार के जंगल राज का एक और प्रमाण है। बसपा सुप्रीमो मायावती ने भी ट्वीट कर बिहार के नवादा में दबंगों द्वारा गरीब दलितों के काफी घरों को जलाकर राख करके उनका जीवन उजाड़ देने की घटना अति दुखद और गंभीर है, ये लिखा उन्होंने। एक तरफ पुलिस जांच कर रही थी, लेकिन दूसरी तरफ सियासत भी हुई और इसकी गूंज दिल्ली तक सुनाई दे रही है।
ये जो घटना घटी ये प्लांटेड घटना है कि उन लोगों को समझ में था कि 144 का जो निर्णय होता है, जो कब्जाधारी रहता है उसके पक्ष में होता है। तो वो लोग तो भूमाफिया है, समझदार है, समझ गया होगा कि अब जब फैसला होगा तो उसके पक्ष में होगा, इसलिए इन लोगों को वहां से भगाओ।
साफ पता चल रहा है कि ये डबल इंजन की सरकार में लगातार जो है इस तरह के काम हो रहे हैं। जो भी दोषी है, जिन लोगों ने भी आग लगाई है, उन लोगों को जो है गिरफ्तार जो है करना चाहिए, कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए।
जो घटना घटी है वो बहुत खेदजनक है, लेकिन कानून निश्चित रूप से अपना काम करेगा और जो भी इसके लिए दोषी हैं उनको पुलिस वहाँ की तत्परता से कार्रवाई कर रही है। जो भी दोषी हैं उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा और ताकि बाद में उनका ट्रायल इत्यादि हो सके।
नवादा अग्निकांड के पीड़ितों से केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी ने वीडियो कॉल पर बात की है। हिंदुस्तान अवाम मोर्चा के अध्यक्ष ने पीड़ित मांझी परिवारों को हर संभव मदद का भरोसा दिया। मांझी ने लालू पाल के समर्थकों पर आरोप लगाया कि वो दलितों की जमीन और मुसलमानों के कब्रिस्तान पर कब्जा कर रहे हैं। मांझी यही नहीं रुके, उन्होंने कहा कि लालू जी करारा जवाब मिलेगा।
हमारा जमीन के चलते हमें जमीन के चलते हमें हमारा जमीन के चलते।
तो नवादा में 20 से ज्यादा घरों के जलने की पुष्टि प्रशासन भी कर चुका है। बिहार में अगले साल विधानसभा चुनाव है, लिहाजा यह मुद्दा लगा था शुरू में राजनीतिक दलों को कि दलित बनाम सवर्ण होगा। जब भी दबंग वाली बात आती है तो सवर्णों को कनेक्ट कर दिया जाता है, लेकिन जब जांच हुई तो पता चला कि लड़ाई दलित और सवर्ण के बीच नहीं बल्कि दलित और महादलित के बीच की है। इसमें मांझी और पासवान जातियां आमने सामने हैं, सियासत भी हो रही है।
अपराधी को किसी भी हालत में छोड़ा नहीं जाएगा। 28 में से 15 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है और अगले 24 घंटे में बचे हुए सभी लोगों पर कार्रवाई करके गिरफ्तार किया जाएगा।
तो दलित बना महादलित की लड़ाई के बाद नेताओं के सुर बदल गए और हर कोई अमन, चैन और शांति की बात यहां कर रहा है, इसकी अपील करते हुए नजर आ रहा है।
नवादा की घटना को कौन किस रूप देखता है मैं नहीं जानता। सबसे महत्वपूर्ण विषय यह है कि प्रशासन को ज्यों ही जानकारी मिली, 20 मिनट के अंदर घटना स्थल पर प्रशासन पहुंचा। नामजद अभियुक्तों में से 15 की गिरफ्तारी सुनिश्चित किया।
बिहार में कानून का राज है, जंगल राज नहीं है। नवादा में जो आगजनी की घटना घटी है वो निंदनीय है और पुलिस उन आरोपियों की धरपकड़ कर रही है जो इस घिनौने कार्य में संलिप्त हैं। पहले तो दोनों पक्ष शांति बनाए रखें और जो भी व्यक्ति दोषी पाया जाएगा वो बिहार में कानून से बच नहीं सकता है।
जिस तरह से नवादा की घटना हुई, लोमहर्षक, हृदय विदारक, उस घटना पर इनको कहीं अफसोस नहीं है और जिस तरह से इस घटना को राजनीतिक रूप से ये लोगों के बीच कहीं ना कहीं प्रस्तुत कर रहे हैं, कहीं से उचित नहीं है।
नवादा में जो घटना हुई है वो घटना पूरा के पूरा 90% लोग उसमें राजद से संबंधित हैं। तो राजद का मतलब राजसी प्रवृत्ति, जलादी संस्कृति और दलित उत्पीड़क दल है। और इस पर राहुल गांधी कुछ नहीं बोलेंगे कि दलितों पर जो अत्याचार हुआ है उस पर उनका कोई बयान नहीं आएगा, दलितों पर कोई बयान नहीं आएगा।
नवादा में बवाल के दौरान इन उपद्रवियों ने कई घरों को लूटा भी, पैसे लूटे, अनाज लूटे, इसके बाद आगजनी की। कृष्णानगर में कई सालों से महादलित समाज के लोग बिहार सरकार की जमीन पर बसे थे। इसी जमीन को लेकर दूसरे पक्ष का भी दावा रहा है। नवादा में भूमिहार जाति भी अच्छी खासी संख्या में है। ऐसे में इस मुद्दे पर सियासी बवाल आने वाले दिन में होगा या ये मामला थमेगा, सियासी तौर पर यह बेहद अहम होने वाला है।
नवादा के महादलित टोला में पासवान समाज के लोगों ने मांझी समाज के लोगों के घरों को जलाकर राख कर दिया। पटना के एसपी और डीएम के अनुसार कुल ऐसे 34 घर हैं जिन्हें जलाकर राख किया गया, लेकिन ये लड़ाई दलित और महादलित के बीच है और क्योंकि केंद्र में जीतन राम मांझी और केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान एक साथ हैं तो उनके भी बयानों के कयास लगाए जा रहे हैं।